नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पे जिसका नाम है HP Aspirants Zone। तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता ही होगा कि Himachal Pradesh staff selection commission को भंग करने के बाद काफ़ी समय हो चुका है और जो पेंडिंग रिजल्ट्स है उनके रिगार्डिंग काफ़ी चर्चा बनी हुई है Himachal प्रदेश में और सोशल मीडिया में लगातार ये मांग उठाई जा रही है कि कब ये जो फाइनल रिजल्ट है वो डिक्लेयर किए जाएंगे। और दोस्तों, हज़ारों कमेंट करने के बाद, इतनी रैलीज निकालने के बाद, इतने आश्वासन जो सरकार के द्वारा दिए गए थे, उसके बाद दोस्तों एक पोस्ट कोड का रिजल्ट, जो post code 975 है, उसका रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया गया है। और ये दोस्तों, ये पावर है सोशल मीडिया की, क्योंकि लगातार अभ्यर्थियों के द्वारा कमेंट किए जा रहे थे हज़ारों की संख्या में। जो ऑफिशियल सीएम का पेज है उस पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि बहुत ज़्यादा कमेंट यहाँ पे अभ्यर्थियों के द्वारा किए गए थे। और दोस्तों उसका आउटकम क्या हुआ कि एक पोस्ट कोड का रिजल्ट यहाँ पे डिक्लेयर कर दिया गया है। वैसे तो दोस्तों 42 पोस्ट कोड अभी पेंडिंग है। जो टोटल पोस्ट कोड थे दोस्तों 42 पोस्ट कोड पेंडिंग थे, जिनके प्रोसेस अभी कंप्लीट नहीं हुई है, लेकिन एक का जो रिजल्ट है वो डिक्लेयर कर दिया गया है। बाकी पोस्ट कोड के रिगार्डिंग अभी कोई क्लियरेंस नहीं है कि कब तक ये जो रिजल्ट है वो डिक्लेयर कर दिए जाएंगे। जो विजिलेंस दायरे में जो पोस्ट कोड है उनके रिजल्ट कब डिक्लेयर किए जाएंगे उसके रिगार्डिंग अभी भी कोई क्लैरिफिकेशन नहीं है। और दोस्तों ये जो एक रिज़ल्ट है वो तब आया है, एक तो सोशल मीडिया में काफ़ी जो ऑफिशियल पेजेस है, चाहे मैं आ, राहुल गांधी जी की बात करूं, जो इंडियन नेशनल कांग्रेस का जो आ, सोशल मीडिया पे पेज है, उस पर भी दोस्तों हज़ारों अभ्यर्थियों ने कमेंट किए थे। जो लंबित परिणाम है और जिस दौर से Himachal प्रदेश का युवा गुजर रहा है उसके रिगार्डिंग दोस्तों काफ़ी कमेंट वहाँ पे भी देखने को मिले। और जो सीएमओ का जो ऑफिशियल पेज है, चाहे मैं फेसबुक की बात करूँ, ट्विटर की बात करूँ या इंस्टाग्राम की भी बात करूँ, दोस्तों वहाँ पे यही मांग है कि जो लंबित परिणाम है वो कब डिक्लेयर करे जाएंगे। और काफ़ी मेहनत करने के बाद, इतने कमेंट करने के बाद, सोशल मीडिया में अपनी आवाज़ उठाने के बाद, इतनी रैलीज़ करने के बाद, इतने आश्वासन सुनने के बाद, इतना आश्वासन लेने के बाद दोस्तों एक रिज़ल्ट अभी यहाँ पे डिक्लेयर किया गया है। दोस्तों काफ़ी बुरी सिचुएशन है। आने वाले समय में क्या होने वाला है, कितने कितने समय में ये जो पेंडिंग रिजल्ट है वो डिक्लेयर करे जाएंगे, नई नोटिफिकेशन का तो दोस्तों कोई अता पता नहीं है कि नए नोटिफिकेशन यहाँ पे सरकार के द्वारा कब निकाले जाएंगे। जब तक दोस्तों ये पेंडिंग रिजल्ट डिक्लेयर नहीं किए जाते तब तक दोस्तों नई नोटिफिकेशन निकालने का फ़ायदा भी नहीं है, क्योंकि दोस्तों कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, क्योंकि वही कैंडिडेट्स जो अपकमिंग एग्ज़ाम होंगे, अगर नोटिफिकेशन ये सरकार निकालती है, वही कैंडिडेट उन एग्ज़ाम में भी पार्टिसिपेट करेंगे और मैक्सिमम वही कैंडिडेट ही क्लियर करेंगे। तो जब तक पिछले जो एग्ज़ाम है उनके फाइनल रिजल्ट डिक्लेयर नहीं होते तब तक दोस्तों कह सकते हैं कि जो नए एग्ज़ाम है वो नहीं होने वाले।
क्योंकि दोस्तों आपको पता ही होगा कि यही रोना सरकार के द्वारा यहाँ पे करा जा रहा है कि आर्थिक बदहाली से इस वक्त प्रदेश गुजर रहा है और ये जो चीज़ है वो जो प्रदेश का युवा है वो सारा का सारा बोझ उन पर डाला जा रहा है। कोई नई रिक्रूटमेंट नहीं हो रही। पेंडिंग रिजल्ट्स दो, दोस्तों मैं कहता हूँ कि 2000 से ज़्यादा पोस्टों पर ये भर्तियाँ हुई थी, लेकिन उनके फ्यूचर के रिगार्डिंग अभी तक कोई भी यहाँ पे ठोस कदम नहीं लिया गया है। तो दोस्तों एक रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया गया है और सोशल मीडिया की पावर यही है। और जितने भी और जो पोस्ट कोड है उन्हें, उन अभ्यर्थियों से भी मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप अपनी आवाज़ उठाएँ, अपने हक के लिए लड़ें, क्योंकि इस सरकार की जो नीति है, जो आपने पाँच या छः महीने में देख लिया होगा, कभी आपकी टेम्परेरी टीचर्स की भर्तियों के बारे में यहाँ पे बात की जाती है, कभी कॉन्ट्रैक्ट पीरियड को इंक्रीज़ करने की बात की जाती है, कभी ये कहा जाता है कि जो नई रिक्रूटमेंट होगी उसमें दो एग्ज़ाम यहाँ पे करवाए जाएंगे, लेकिन दोस्तों कॉन्ट्रैक्ट पीरियड को इंक्रीज़ किया जाएगा। दोस्तों बहुत चिंता का विषय यहाँ पे युवाओं के बीच है। तो ऐसी ऐसी चीज़ें जब देखने को मिलती है तो जो मानसिक प्रेशर है, जो दिमागी संतुलन है, जो इस वक्त युवाओं के बीच में क्या होने वाला दोस्तों आप सोच सकते हैं। इतने लंबे इंतज़ार के बाद अगर उनको ये चीज़ सहन करनी पड़ रही है तो दोस्तों आने वाले समय में इसका आउटकम इस सरकार को देखने को ज़रूर मिलने वाला है। तो दोस्तों एक इम्पॉर्टेंट चीज़ वैसे सभी को पता चल ही गया होगा कि 5 जून को सुबह का जो समय होगा वो होगा दोस्तों दस बज के तीस मिनट। Shimla लिफ्ट के पास जितने भी अभ्यर्थी हैं जो अपने रिजल्ट के रिगार्डिंग सरकार से मांग कर रहे हैं या नई नोटिफिकेशन के रिगार्डिंग मांग कर रहे हैं, लिफ्ट के पास दोस्तों एकत्रित होंगे और सभी जो अभ्यर्थी होंगे वो सचिवालय की तरफ पैदल मार्च करेंगे। और दोस्तों अगर वहाँ पे सचिवालय में अगर ये चीफ मिनिस्टर साहब से मिलते हैं, अगर इन्हें कोई सेटिस्फैक्ट्री जवाब नहीं मिलता तो ये अभ्यर्थी दिल्ली कूच करने के लिए भी तैयार है। जो हाई कमांड है कांग्रेस की, वहाँ पे भी दोस्तों ये अभ्यर्थी जाने के लिए तैयार है, क्योंकि कुछ ऐसी सिचुएशन Himachal प्रदेश में हो गई है जो इससे पहले देखने को नहीं मिली। तो इट्स अ हाई टाइम, क्योंकि जो एस्पिरेंट्स है वो काफ़ी परेशान हैं। बहुत बहुत सारे एस्पिरेंट्स ऐसे हैं जिनके जो एज लिमिट है वो काफ़ी हो चुकी है, जो अगले एग्ज़ाम नहीं दे सकते, वो भी दोस्तों इस जो छात्र सत्याग्रह है इसमें पार्टिसिपेट करने वाले। इससे पहले भी दोस्तों काफ़ी रैलीज इन अभ्यर्थियों के द्वारा निकाली गई थी, लेकिन कुछ आउटकम देखने को नहीं मिला था। लेकिन बार बार जब सोशल मीडिया पे कमेंट्स किए जा रहे थे, इतना प्रेशर यहाँ पे क्रिएट किया जा रहा था, तब जाके यहाँ पे युवाओं की तरफ ध्यान दिया गया। नहीं तो दोस्तों इससे पहले जो भी पाँच या छः महीने रहे हैं, जो युवा है, जो Himachal प्रदेश का युवा है, जो प्रदेश की उन्नति के लिए यहाँ पे काम करने वाला है और जो करता है, उन, उनको दोस्तों इग्नोर किया जाता है। और दोस्तों उनको इग्नोर अगर कर रहे हो तो दोस्तों इसका आउटकम आपको आने वाले जो लोकसभा चुनाव है उसमें भी दोस्तों इसका इफेक्ट देखने को ज़रूर मिलेगा, क्योंकि इस सरकार को लाने में इन युवाओं का बहुत बड़ा योगदान रहा है। तो दोस्तों इनकी बातों को सुना जाए कि क्यों वो किस, क्या उनकी डिमांड्स है, क्योंकि दोस्तों बहुत समय हो चुका है, कोई भी आउटकम यहाँ पे देखने को नहीं मिल रहा है। युवाओं के प्रति जो रुझान है सरकार का वो आप देख सकते हैं कि चार पाँच महीने में कितनी चीज़ें हुई है। तो दोस्तों इस छात्र सत्याग्रह में ज़रूर पार्टिसिपेट करें और अपनी मांगों को यहाँ पे उठाएं और अपने हक के लिए लड़ें। तो दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।